नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपका अपना YouTube channel exam update की गुरुजी YouTube channel पर। दोस्तों दोस्तों यदि आप हमारे YouTube channel पर पहली बार हैं या वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लेना, जिससे कि हमारी कोई भी न्यू वीडियो आई तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, आज की हमारी वीडियो को शुरू करते हैं। दिल्ली सरकार ने जय भीम योजना को सामान्य वर्ग तक बढ़ाया। जेई, एनआईटी, यूपीएससी कोचिंग की पेशकश की। जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना योजना के पचहत्तर शत लाभार्थी दिल्ली सरकार के स्कूल के छात्र होंगे। नई दिल्ली दिल्ली सरकार ने अपनी जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना का विस्तार किया है। यह योजना आर्थिक रूप से वंचित छात्रों को मुफ्त या रियायती कोचिंग प्रदान करने के लिए बनाई गई है। मूल रूप से अनुसूचित जाति, SC, अनुसूचित जनजाति, एसटी और अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के लिए शुरू की गई इस पहल को अब सामान्य श्रेणी के छात्रों के लिए भी बढ़ा दिया गया है। इस योजना का उद्देश्य विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए गुणवत्तापूर्ण कोचिंग प्रदान करके निम्न आय वाले परिवारों के छात्रों को सशक्त बनाना है, जिससे उन्हें सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्रों में नौकरी हासिल करने में मदद मिले। यह योजना न केवल सार्वजनिक और निजी क्षेत्र की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, बल्कि कॉलेज प्रवेश परीक्षाओं के लिए भी कोचिंग प्रदान करती है। इसका लक्ष्य यह सुनिश्चित करना है कि योग्य छात्रों को, चाहे उनकी सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो, शीर्ष संस्थानों में उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए आवश्यक मार्गदर्शन मिले। दिल्ली सरकार वित्तीय बाधाओं को दूर करने और छात्रों को प्रतियोगी परीक्षाओं में उत्कृष्टता प्राप्त करने का अवसर देने की उम्मीद करती है। सीएम अरविंद केजरीवाल ने कहा, हम पैसे की कमी को प्रतिभाशाली छात्रों के लिए बाधा नहीं बनने देंगे। जय भीम योजना पात्रता, इस योजना का लक्ष्य ऐसे छात्र हैं जिन्होंने दिल्ली में अपनी माध्यमिक या वरिष्ठ माध्यमिक शिक्षा पूरी की है और जिनके परिवार की वार्षिक आय आठ लाख रुपए से अधिक नहीं है। सामान्य श्रेणी के छात्रों को जिला मजिस्ट्रेट कार्यालय द्वारा जारी आय या ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना आवश्यक है, जबकि SC, एसटी और ओबीसी उम्मीदवारों को जाति प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। उल्लेखनीय है कि इस योजना के 75% लाभार्थी दिल्ली के सरकारी स्कूलों के छात्र होंगे। कोचिंग योजना के अंतर्गत शामिल परीक्षाएं। यह योजना विभिन्न प्रतियोगी प्रवेश परीक्षाओं के लिए कोचिंग प्रदान करती है, जिनमें शामिल हैं यूपीएससी, एसएससी, आरआरबी और न्यायिक सेवाओं द्वारा ग्रुप ए और बी परीक्षाएं, राज्य लोक सेवा आयोग परीक्षाएं, बैंकों, बीमा कंपनियों और सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों में अधिकारी।
ग्रेड परीक्षा, कॉलेज प्रवेश परीक्षाएं जैसे संयुक्त प्रवेश परीक्षा, जेई, अखिल भारतीय प्री मेडिकल टेस्ट, अब एनआईटी द्वारा प्रतिस्थापित, common admission test, CAT, common law admission test, CLAT और अन्य व्यावसायिक पाठ्यक्रम। दिल्ली सरकार निःशुल्क कोचिंग योजना वित्त पोषण विवरण। इस योजना के तहत दिल्ली सरकार कोचिंग फीस का पचहत्तर परसेंट वहन करेगी, जबकि शेष 25 परसेंट छात्रों को वहन करना होगा। हालांकि जिन छात्रों के परिवार की कुल आय दो लाख रुपए या उससे कम है, उन्हें हंतोपू परसेंट फीस कवरेज मिलेगा। SC, एसटी, ओबीसी अल्पसंख्यकों के कल्याण के लिए विभाग सीधे कोचिंग संस्थानों को अनुदान और वजीफा हस्तांतरित करेगा। संस्थानों को दो किस्तों में अनुदान मिलेगा। दूसरी किस्त उपयोग प्रमाण पत्र और संतोषजनक प्रदर्शन रिपोर्ट प्रस्तुत करने के बाद ही जारी की जाएगी। आधिकारिक सूचना के अनुसार प्रदर्शन मानकों को पूरा करने में विफल रहने वाले संस्थानों को आगे कोई धनराशि नहीं मिलेगी।
का दे।